Hello everyone friends, welcome back to top 3 world. Guys, आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ छोटे से कपड़े का बहुत ही प्यारा सा diy। सिर्फ 3 मिनट में आप इसे बना सकते हैं। देखिए, मैंने 2 पीस लिए हैं कपड़े के। यहाँ पर इसी के साइज़ का फोम लिया है और अस्तर लिया है। अगर आपके पास फोम नहीं है तो आप राइस bag या फिर आटा bag भी ले सकते हैं। अब इसकी जो लंबाई है वो है मेरी 14 इंच और इसकी चौड़ाई है वो है मेरी 8 इंच। तो आप इसमें थोड़ा कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब इसके बीच में हम सिलाइयाँ करके एक क्विल्ट बना लेंगे और चारों ओर भी सिलाई कर लेंगे। तो इसी तरीके से हमें दोनों पीस रेडी कर लेना है। अब इसी के साइज़ का मैंने ज़िप ली है और ज़िप हमें 2 लेनी है। अब देखिए, कपड़े के ऊपर इस तरीके से ज़िप को हम उल्टी रखकर सीधी सिलाई करेंगे और फिर सेकंड साइड पर टर्न करके यहाँ ऊपर भी हम प्रेस स्टिच कर लेंगे। तो दोनों पीस को सेम तरीके से मैंने रेडी कर लिया है। अब देखिए, दोनों पीस की राइट साइड हमें अंदर की तरफ रखनी है और इस तरीके से देखिए ऊपर नीचे हम रखेंगे ज़िप को एक दूसरे के आमने सामने इस तरीके से साइड करेंगे और फिर यहाँ पर हम सिलाई करके अटैच करेंगे। तो ये हमारे दोनों साइड पर ज़िप अटैच हो चुकी है। अब इसे हमें सीधा कर लेना है। सीधा करने के बाद इस तरीके से हम फोल्ड करके रखेंगे। ऊपर से समथिंग 2 इंच जितनी मैंने गैप रखी है। अब इस तरीके से यहाँ नीचे मैं मार्क कर लूँगी। जो मार्किंग करी थी वहाँ पर हमें सिलाई कर लेनी है। सिलाई करने के बाद इस तरीके से हम फोल्ड करके इसे रखेंगे और फिर इसमें मिक्स एंड मैच करती हुई एक और हमें स्ट्रिप लेनी है। स्ट्रिप की लंबाई आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने 26 यानी कि डबल इसकी 52 इंच ली है और इसकी चौड़ाई मैंने 3 इंच ली है। तो ये आप कम भी ले सकते हैं, 2 इंच ले सकते हैं। मुझे ऊपर से थोड़ा इसका मोटा बेल्ट बनाना था इसलिए मैंने थोड़ी ज़्यादा ली है। तो इस तरीके से दोनों साइड पर हम स्ट्रिप को रखेंगे और बीच में इसकी कोई ट्विस्ट ना आए, कोई भी नोट ना आए, वो आपको ध्यान रखना है। फिर इस तरीके से सिलाई करने के बाद सेकंड साइड पर टर्न करके डबल फोल्ड करके सिलाई करेंगे। अब ऊपर की तरफ देखिए हम सिलाई करते जाएंगे, पूरे राउंड में हमें सिलाई करनी है। तो एक बार दिखा देती हूँ। इस तरीके से देखिए हम नीचे की साइड फोल्ड कर लेंगे बैक के ऊपर, उसके बाद ऊपर की तरफ भी हम पूरे में इस तरीके से सिलाई करेंगे एक साइड से दूसरी साइड तक। तो ये देखिए 3 पॉकेट वाला हमारा ये bag कितनी कम मेहनत में बनकर रेडी हो चुका है। तो बहुत ही ज़्यादा आसान तरीका है, आप इस तरीके से प्यारा सा sling bag बना सकते हैं। I hope दोस्तों आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और आपके लिए यूज़फुल होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और अगर आप चैनल पर नए हैं तो SUBSCRIBE करना बिल्कुल मत भूलना। मिलते हैं ऐसे ही और यूज़फुल वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय भारत।